दर्श का दर्श को भारत राष्ट विजे अन्ते तराम मैं देविन सचान जिम्सी टीवी में आपका स्वागत है वेद का पर्चे के दूसरे भाग में हमने अनादिकाल से चली आ रही वेदिक ज्ञान परमपरा पर बताया था आज हम बताएंगे वेद का अर्थ और मुख वेद कितने हैं वेद का अर्थ है ज्ञान वेद सब्ध विद सत्तायाम विद ज्ञाने विद विचारने एवं विद लाभे इन चार धातूं से उत्पन होता है संग्शिप्ट में इसका अर्थ है जो त्रिकाला बाधित सत्ता संपन हो परोक्ष ग्यान का विदान हो सरवादिक विचारों का भंडार हो और लोग पर लोग के लाबों से परपूर हो जो ग्रंथ इस्ट की प्राप्ट के लिए अनिस्ट के परिहार के उपायों का ज्ञान कराता है वेद है भारति मानता के अनुसार वेद ब्रह्म विद्या के ग्रंथ भाग नहीं स्वयं ब्रह्म है सब्द ब्रह्म है veda means knowledge the word veda is derived from these four dhatus with set跳am with Benyani with we Charlie and with laborает in sure in means one who is full of 3 three times bound existence is the storehouse of indirect knowledge is the storehouse of the most thoughts and is full of the benefits of the world the the scripture which gives knowledge about the ways of attainment of favor and the means of avoidance of evil is the Vedas according to the ancient Sanatan Indian when he Indian we leave the Vedas are not the scripture part of theology but Brahma itself the word is Brahma I am Prachin Sanatan Dharm evam bharati sanskrit ka mool adhar istambh vishu ka ati Prachin aur sar pratham vang mein Ved maana gaya hai maanau jati ke lowkik sansarik tata parmarthik abhiudahe hedu praakatya hoonay se ved ko anadi evam nit apaurse arthat devokrit kaha gaya hai अधिप्रचीन काल महा तपा पुन्य पुन्य रिष्चियों के पवित्रतम अंता करण में वेद के दर्शन हुए थे अताह उसका वेद नाम प्राप्थ हुआ इसलिए वेद अलोकिक ज्यान का साधन है तेने ब्रह्म हर्दा या आधिकवे तात पर यह कि कल्प के प्रारंब में आधिकवी ब्रह्मा के हर्दे में वेद का प्राकाट हुआ अताह फल्स रूप एक ही वेद का स्वरूप ही मंत ब्राह्मान आरण्यक उपनिसद के रूप में चार ही माना गया है इतियास पुरान आधि महान गरंत वेदों का व्याख्यान के स्वरूप में रचे गए हैं प्राचीन काल और मद्युग में सास्तरार इसी व्याख्या और अर्थांतर के कारण हुए हैं वर्तमान वर्तमान काल में वेद चार माने जाते हैं आज चत्रवेद के रूप में ग्यात इन ग्रंथों का विवरण एवं उनके नाम इस प्रकार है रिगवेद जिसे रिगवेद अखंड निशब्द गती यानि मोनो लिथिक साइलें एक्साग सबसे प्राचीन तथा प्रथम वेद माना जाता है रिगवेद सबसे प्राचीन तथा प्रथम वेद यानि पहला वेद माना जाता है रिगवेद स्ष्टी का सम्विधान है और संपूर वैदिंग वांग में की स्रंखला में ये प्रथम है दा रिक वेदा इस दा कांस्टिटूशन आप दी यूनिवर्स एंड इस दा फॉस्ट इस दा सीरीज ओप इंटायर वेदिक टेक्स्ट यानि यह दुनिया के सरपृथम गरंथों में से एक है इसमें होत वर्ड के लिए उपयोगी मंत्रों का संकलन है इसमें रिक संग्यक इन दिस रिक कोगनाईजेंड वर्ड मंत्रों की अधिक्ता के कारण इसका नाम रिक वेद हुआ है इसमें होत्र वर्ड के उपयोगी गध्यात्मक शरूब के भी कुछ मंत्र हैं यह वेद मुख्यता रिशी मुनियों के लिए होता है इस वेदा इस वेदा इस मेलनी फोर दी साइन इस्टिस्ट एं रिशर्चर एं रिग वेदा रिग वेद नियमित अक्ष्रों के छंदों में निवद्ध हैं रिग वेद में मंडल दस हैं और दस सो अठाइस सूक्त हैं और ग्यारा हजार मंत्र हैं वेद मंत्रों के समू को सूक्त कहा जाता है रिग वेदा मंत्राज इस काल सूक्ता इसमें एक दाइवत तथा एक आर्थ ही प्रतिपादन होता है इन विच वनली वन डिवाइनिटी एंड वननेस रिशाइड रिग वेद के सूक्त विदवत रिग वेद के सूक्त विविद देवताओं की इस्तुति करने वाले भाव भरे गीत हैं इन में भक्त भाव की प्रधानता है यद्यप रिग वेद में अन्प्रकार के सूक्त भी हैं परंत देवताओं की इस्तुति करने वाले इस्तोत्रों की प्रधानता है चारों वेदों में स्रवाधिक प्राचीन वेद रिग वेद से आर्यों की राजनीतिक प्रणाली एवं इत्याज के विसे में जानकारी प्राप्त होती है रिग वेद रथात ऐसा ग्यान है जो रिचाव में बद्ध है रिग वेद। इस अब अदा chlorड आर्यों की रिग वेद है ऑद इसमनीतिक प्रेकला नहींस टीरन की श्व साखाने अब आते हैं रिगवेद की साखाएं ब्रांचे जाप रिगवेदा रिगवेद के मंत्रों का उच्छारण यग्यों के आउसर पर होत्र रिश्यूदारा किया जाता था रिगवेद की अनेक संहितां में संप्रती समिता की उपलब्ध है समिता का अर्थ होता है संकलन यानि संहिता का अर्थ संकलन होता है रिगवेद की पाँच शाखाएं है शाकल वाशकल अश्वलायन सांखायन और मांडूकायन आज हम यहीं पर इसको समाप्त करते हैं कल आपको इसके आगे का भाग आपको बताएंगे तब तक देखते रहें जिम्शी टीवी नमस्कार